हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के chapter reproduction in animals का एक और नया टॉपिक डिस्कस करेंगे एंड that is fertilisation. आज के सेशन में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली ये fertilisation की प्रोसेस क्या होती है। साथ ही साथ हम बात करेंगे एक्सटर्नल एंड इंटरनल fertilisation की। बेसिकली ये दोनों ही टाइप्स होते हैं fertilisation प्रोसेस के। तो I hope आज के सेशन का टारगेट सभी बच्चों को एकदम क्लियर है। तो एक काम करते हैं, जल्दी से आज के सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि magnet brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पे हम बात करेंगे fertilisation प्रोसेस के ऊपर। अब देखो, प्रीवियस सेशन में हमने मेथड्स ऑफ रिप्रोडक्शन देखे थे। एक था एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एक था सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मैंने आपको बताया था कि केवल, अ, you know single parent involve होता है और गैमेट्स यानी कि जो सेक्स सेल्स हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट नहीं होती है। कहाँ? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। क्योंकि सेक्स सेल्स की इन्वॉल्वमेंट नहीं हो रही है, इसीलिए इस मेथड को हम बोलते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एक और चीज़ मैंने आपको बताई थी कि जो भी ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होता है इस एसेक्सुअल मेथड से, वो एकदम एग्जैक्ट कॉपी होता है किसके? अपने पेरेंट की। एग्जाम्पल्स मैंने आपको दिए थे कि हमारे पास क्या है, एक यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है अमीबा, उसमें क्या होता है, बाइनरी फिजन होता है। बाइनरी फिजन मतलब क्या कि अमीबा की जो एक, अ, बेसिकली पेरेंट बॉडी जो होती है, एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होता है ना एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, तो, तो जो अमीबा जो एक होता है हमारे पास अमीबा, पेरेंट अमीबा, उसी की बॉडी में आप बोल सकते हो कि डिवीजन होता है। कैसे डिवीजन होगा? तो सबसे पहले जो न्यूक्लियस होगा ना वो डिवाइड होता है और करीबन आप बोल सकते हो कि एक घंटा लग जाता है अमीबा को डिवाइड होने में इस तरीके से। तो अमीबा की बॉडी का, उसके सेल का जो न्यूक्लियस होता है वो डिवाइड होता है और दो डॉटर न्यूक्लिया में वो डिवाइड हो जाता है। ये जो न्यूक्लियस का डिवीजन है, it is then followed by the cytoplasm का डिवीजन। फिर अल्टीमेटली क्या होता है, साइटोप्लाज्म का भी डिवीजन हो जाता है और इस तरीके से एक अमीबा, पेरेंट अमीबा से दो डॉटर अमीबे बन जाते हैं। एक घंटा लग जाता है इस बाइनरी फिजन की प्रोसेस में, इस डिवीजन की प्रोसेस में। और ये दोनों जो, अ, डॉटर अमीबा जो होते हैं, ये दोनों हम बोलते हैं कि आगे जाकर के एक इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल अमीबे की तरह बिहेव करने लगते हैं, अ, सर्वाइव करने लगते हैं। ये हुआ किसका case, uh, asexual reproduction in amoeba. फिर इसके बाद में मैंने आपको एक, एक और एग्जांपल दिया था हाइड्रा का। तो हाइड्रा हम बोलते हैं कि ये एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। देखा जाए तो अमीबा हो चाहे हाइड्रा हो, ये दोनों ही कैसे हैं, सिंपल ऑर्गेनिजम्स हैं। इनके जो स्ट्रक्चर हैं वो कैसे होते हैं, सिंपल टाइप के होते हैं। तो हाइड्रा हमारा क्या है, एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है और इसका बाकायदा मैंने आपको बताया था, एक डायग्राम दिखाया था मैंने आपको, इसके मा-, उसका एक माउथ होता है, उसके टेंटिकल्स वगैरह होते हैं, है ना। तो ये जो, अ, हाइड्रा है, इसकी बॉडी पे एक छोटी सी आउटग्रोथ आ जाती है जिसको हम बड बोलते हैं। ये बड धीरे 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 एक हाइड्रा में, एक दूसरे हाइड्रा में ग्रो होने लगता है।
एक पर्टिकुलर स्टेज तक ये जो हाइड्रा है वो अपने पेरेंट बॉडी के साथ, पेरेंट हाइड्रा के साथ, उसकी बॉडी के साथ अटैच होता है और फिर एक पर्टिकुलर स्टेज के बाद में ये हम बोलते हैं कि उस पेरेंट बॉडी से डिटैच हो जाएगा और एक इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल हाइड्रा की तरह ये सर्वाइव करेगा। तो इसे हम कहते हैं बडिंग इन हाइड्रा। तो चाहे अमीबा हो, चाहे वो हम बोलते हैं कि हाइड्रा हो, दोनों में ही क्या हो रहा है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है। सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है, कोई भी गैमेट्स का हम बोलते हैं कि फॉर्मेशन या उनका फ्यूजन वगैरह कुछ भी नहीं होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। और हमेशा मैंने आपको एक ही एक ही चीज़ बताई है कि हमारे जो सिंपल ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना, उन्हीं में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। अमीबा हमारा you, unicellular organism है और जो हाइड्रा है वो क्या है, एक मल्टी सेलुलर सिंपल ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। फिर इसके बाद में हमने बात करी थी किसकी, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मैंने आपको समझाया था कि देखो भाई दोनों ही पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, मेल पेरेंट भी और फीमेल पेरेंट भी। तो मेल पेरेंट बॉडी से आता है क्या, मेल गैमेट, और फीमेल पेरेंट बॉडी से क्या आता है, फीमेल गैमेट, ठीक है। और दोनों ही गैमेट्स का क्या होता है, मेल और फीमेल गैमेट्स का फ्यूजन होता है। इस फ्यूजन से क्या बनता है, जाइगोट बनता है, और इसी जाइगोट में आगे जाकर के चेंजेस होते हैं और इन चेंजेस से जाइगोट किसमें ट्रांसफॉर्म हो जाता है, एक ऑर्गेनिज्म में ट्रांसफॉर्म हो जाता है, ठीक है। तो बेसिकली जाइगोट में हम बोलते हैं कि नंबर ऑफ डिविजन्स होते जाते हैं, मल्टीप्लिकेशन होते हैं, नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज हो जाते हैं और ये सभी के सभी सेल्स मिलकर एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी को तैयार कर देते हैं। इसे हम बोलते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और इसमें मैंने आपको एक और चीज़ बताई थी कि जो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होते हैं वो एग्जैक्ट कॉपीज नहीं होते हैं अपने पेरेंट्स के, ठीक है। चलो, तो मेल पेरेंट, मेल पेरेंट की बॉडी से जो गैमेट निकल के आ रहा है मेल गैमेट, उसे हम बोलते हैं क्या, स्पर्म, और फीमेल पेरेंट बॉडी से जो फीमेल गैमेट आ रहा है उसको हम बोलेंगे क्या, एग या फिर ओवम, ठीक है। तो मेल गैमेट क्या है, स्पर्म, और फीमेल गैमेट क्या है, ओवम। इतना आपको समझ में आया। अब देखो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि for sexual reproduction to occur a male gamete must combine और fuse with a female gamete. अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होना है तो एक मेल गैमीट को कंबाइन होना ही पड़ेगा, फ्यूज होना ही पड़ेगा किसके साथ, फीमेल गैमीट के साथ। The fusion of a male with a female gamete to form a zygote during sexual reproduction is called what? Fertilisation. तो अगर आपको ध्यान हो तो हम बार-बार एक ही चीज़ बोल रहे थे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। अभी भी मैंने आपको वही चीज़ बताई थी कि एक मेल गैमेट आ गया, एक फीमेल गैमेट आ गया, तो गैमेट के आने से क्या होगा भाई, गैमेट के आने से हम बोलते हैं कि ये दोनों ही मेल और फीमेल गैमेट्स का आपस में फ्यूजन होगा, ये कॉम्बिनेशन होगा, और इसी कॉम्बिनेशन और इसी फ्यूजन को तो हम बोलते हैं क्या, fertilisation. तो प्रोसेस तो हमको पता थी कि कैसे मेल और फीमेल गैमेट से जाइगोट बन रहा है, कैसे जाइगोट से एक ऑर्गेनिज्म बन रहा है, लेकिन ये जो पूरी प्रोसेस है ना, इसका नाम नहीं पता था हमको। तो अब क्या हुआ है, इस प्रोसेस का नाम हमें मिल गया है। क्या है नाम, fertilisation. कि जब मेल और फीमेल गैमेट्स का फ्यूजन होता है, उनका फ्यूजन, उनका जो कॉम्बिनेशन है, इसी को हम बोल देते हैं क्या, fertilisation.
Since the male gamete of an animal is called sperm, जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया, और फीमेल गैमेट जो होता है एनिमल का उसे हम बोलते हैं एग या फिर ओवम। तो इसलिए हम एक और चीज़ बोल सकते हैं, fertilisation को हम ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, the fusion of a sperm with an egg और ovum to form a zygote during sexual reproduction क्या कहलाता, क्या कहलाता है वो? fertilisation कहलाता है। चाहे तो मेल और फीमेल गैमेट बोल लो या फिर आप मेल और फीमेल गैमेट को स्पेसिफाई कर दो, बता दो अपने एग्जामिनर को कि भाई हमको पता है कि male gamete is known as sperm and female gamete is known as ovum और egg. Thus the process of fertilization produces a new cell called zygote. और ये जो fertilisation की प्रोसेस होती है, अगर सवाल में आ गया फिल इन द ब्लैंक्स कि भाई fertilisation की प्रोसेस का रिजल्ट बताओ कि क्या रिजल्ट होता है उस प्रोसेस का, तो आपको बोलना पड़ेगा कि मैम जाइगोट होता है रिजल्ट। कैसे जाइगोट होता है? क्योंकि भाई fertilisation मतलब क्या? फ्यूजन, और दोनों के फ्यूजन से, मेल और फीमेल गैमेट्स के फ्यूजन से बनता क्या है? जाइगोट ही तो बनता है, सिंगल सेल होता है zygote. The zygote is actually a fertilized egg. इस पॉइंट को, इस स्टेटमेंट को आप कर सकते हो क्या अंडरलाइन और स्टार मार्क कि जाइगोट है क्या। जाइगोट हम बोलते हैं कि फर्टिलाइज्ड एग है, यानी कि एक ऐसा एग जिसका fertilisation हो चुका है। fertilisation होने का मतलब क्या है कि ऑलरेडी उसके साथ, एग के साथ मेल गैमेट यानी कि स्पर्म आकर के कंबाइन हो चुका है, फ्यूजन हो चुका है। तो fertilized egg is known as what? Zygote, या फर्टिलाइज्ड ओवम भी बोल सकते हो कि एक ऐसा ओवम या एक ऐसा एग जिसके साथ या जिसका हम बोलते हैं कि कॉम्बिनेशन हो चुका है स्पर्म के साथ, उसे हम बोलते हैं फर्टिलाइज्ड एग या ओवम। तो जाइगोट क्या है? जाइगोट हम बोलते हैं कि फर्टिलाइज्ड एग है या ओवम है। The nucleus of zygote is formed by the combination of nuclei of sperm and egg. The process of fusion of the gametes is called fertilization. अच्छा, ये तो पॉइंट हो चुका है अपना, है ना। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि जाइगोट में हम बोलते हैं कि ये एक सेल होता है, सिंगल सेल होता है। नेचुरल सी बात है, सेल होगा तो इसके अंदर न्यूक्लियस भी होना ही चाहिए। तो सवाल ये है कि जाइगोट का ये न्यूक्लियस आता कहाँ से है? तो ज़रा याद करो, प्रीवियस सेशन में मैंने आपको स्पर्म और ओवम दोनों का ही स्ट्रक्चर समझाया था कि नहीं समझाया था? मैंने आपको बताया था कि जो स्पर्म होता है मेल गैमेट, उसकी पूरी बॉडी के उसके स्ट्रक्चर के तीन पार्ट्स होते हैं। एक होता है हेड, एक होता है मिडिल पीस और एक होती है टेल। टेल का काम क्या होता है कि भाई जो मेल गैमेट है उसको मूव करना है, तो मूव करने के लिए कुछ ना कुछ तो होना चाहिए ना जिसके सहारे वो मूव कर पाए। अब अगर हाथ पाँव होंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, तो इसलिए क्या हो, हो गया है, टेल आ गई है। तो टेल के हेल्प से जो स्पर्म है वो मूव करता है, क्योंकि मेल गैमेट को अपनी जगह पे खड़े नहीं रहना है, उसको मूव करना पड़ता है, उसको फीमेल गैमेट के पास जाना रहता है। तो इस मूवमेंट के लिए क्या प्रेजेंट होती है, टेल प्रेजेंट होती है। मिडिल पीस की खास बात मैंने आपको बताई थी कि माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है, और ये माइटोकॉन्ड्रिया भी कैसा होता है, स्पाइरल शेप का होता है, कुछ इस तरीके से जैसे स्प्रिंग होती है वैसे ही माइटोकॉन्ड्रिया होता है स्पर्म का, कहाँ, मिडिल पीस में। माइटोकॉन्ड्रिया बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्यों? क्योंकि यही तो होता है power house of the cell. भाई स्पर्म क्या एक सेल ही तो है ना, तो माइटोकॉन्ड्रिया तो होगा ना। देखो स्पर्म हो चाहे एग हो, दोनों ही क्या है, सेल ही है।
टू बी मोर स्पेसिफिक ये क्या है, रिप्रोडक्टिव सेल्स हैं। क्यों है ये रिप्रोडक्टिव सेल्स? क्योंकि भाई इनका काम ही होता है रिप्रोडक्शन करना, इन, इसलिए इनको हम बोलते हैं रिप्रोडक्टिव सेल। तो जो यूजुअल कंपोनेंट्स होते हैं ना सेल के, कि सेल मेम्ब्रेन होना, साइटोप्लाज्म होना, न्यूक्लियस होना, ये सब प्रेजेंट होता है। तो स्पर्म में भी हम बोलते हैं कि चलो टेल प्रेजेंट हो गई, फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि मिडिल पीस में माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट हो गया। ज़रूरी है माइटोकॉन्ड्रिया की प्रेजेंस, क्यों? क्योंकि ये power house of the cell है और स्पर्म को तो स्पेशली बहुत जो है ना, अ, मूवमेंट शो करना पड़ता है, तो उसको तो ज़्यादा एनर्जी चाहिए है, तो ज़्यादा एनर्जी के लिए माइटोकॉन्ड्रिया का तो होना बहुत ही ज़रूरी है। फिर हेड में हम बोलते हैं कि न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है और एक छोटा सा और कंपोनेंट प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं क्या, एक्रोसोम, और इसी एक्रोसोम की हेल्प से जो स्पर्म है वो ओवम को जाकर के पेनिट्रेट कर पाता है आसानी से, ठीक है। फिर इसके बाद में, अ, डेफिनेटली साइटोप्लाज्म भी होगा, लेकिन हाँ कमी होता है स्पर्म में, साइटोप्लाज्म कमी होता है और पूरा का पूरा जो स्पर्म है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से कवर्ड भी होता है। तो ये स्ट्रक्चर मैंने आपको समझाया था। फिर मैंने आपको एग या ओवम का स्ट्रक्चर भी समझाया था कि इसका जो स्ट्रक्चर है वो कैसा होता है। देखा जाए तो दोनों ही माइक्रोस्कोपिक है, ओवम भी और स्पर्म भी, लेकिन अगर हम स्पर्म से कंपेयर करेंगे तो जो ओवम है उसका साइज थोड़ा सा बड़ा होता है, ठीक है। तो कुछ ऐसा ही होता है, स्फेरिकल स्ट्रक्चर होता है और बीच में हम बोलते हैं कि न्यूक्लियस होता है, साइटोप्लाज्म होती है और हम बोलते हैं कि सेल मेम्ब्रेन होती है। सेल मेम्ब्रेन के बाद में एक और जेली लाइक शीट होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, जेली कोट बोलते हैं। क्या कहते हैं, जेली कोट। और इस जेली कोट का, अ, सिग्निफिकेंस क्या है वो भी हमने समझा था। तो यहाँ पे हुआ क्या कि दोनों ही सेल्स हैं, दोनों ही सेल्स के पास क्या है, अपने अपने रिस्पेक्टिव न्यूक्लियस हैं। स्पर्म के पास भी न्यूक्लियस है और ओवम के पास भी न्यूक्लियस है। तो जब इन दोनों का हम बोलते हैं कि फ्यूजन होता है, जब fertilisation होता है, तो इन दोनों ही गैमेट्स के जो न्यूक्लियाई हैं उनका भी फ्यूजन होता है और इन दोनों, अ, गैमेट्स के न्यूक्लियाई के फ्यूजन के कारण ही जाइगोट का न्यूक्लियस बन जाता है। भाई अगर हम बोल रहे हैं कि जाइगोट के पास न्यूक्लियस है तो वो न्यूक्लियस कहाँ से आ रहा है, जाइगोट खुद कहाँ से आ रहा है, मेल और फीमेल गैमेट के कॉम्बिनेशन से। तो हम अगर बोलें कि जाइगोट का न्यूक्लियस कहाँ से आ रहा है तो आपको बताना पड़ेगा कि मैम, अ, जो स्पर्म और जो ओवम है उनके पास भी तो उनके रिस्पेक्टिव न्यूक्लियस है, उन दोनों ही न्यूक्लियर का फ्यूजन होता है जिसके कारण जाइगोट का न्यूक्लियस बनता है। यही बात यहाँ पे बोली गई है। चलो फिर हम आ जाते हैं और आगे, आगे क्या है, in human beings the process of fertilisation is the meeting of a sperm cell from the father with an egg cell from the mother to form a fertilized egg called egg cell called zygote. ठीक है, ह्यूमन बींग्स में हम बोलते हैं कि fertilisation आप कैसे डिफाइन कर सकते हो कि ये एक ऐसी प्रोसेस है जहाँ पे स्पर्म जो कि फादर से आया है और एग सेल जो कि मदर से आया है वो फ्यूज हो जाते हैं, है ना, और क्या बना लेते हैं, फर्टिलाइज्ड एग सेल जिसको कि हम बोलते हैं जाइगोट। कुछ इस तरीके से। ये क्या है, पूरा एक ओवम है, एग है, और यहाँ पे देखो कई सारे स्पर्म्स आ रहे हैं, एक या दो स्पर्म्स नहीं होते हैं, कई सारे स्पर्म्स होते हैं, ठीक है ना, डिपेंड करता है। और हाँ, लेकिन, अ, अच्छी बात यह है कि केवल एक ही स्पर्म आकर के फर्टिलाइज करता है ओवम को। आप यहाँ पे देख सकते हो कि जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा है अपने प्रीवियस चैप्टर में, सेशन में, कि जो एग का साइज़ है वो बड़ा होता है किसके कंपैरिजन में, स्पर्म्स के साइज़ से। तो देखो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा स्पर्म छोटे छोटे हैं और जो ओवम है वो काफ़ी बड़ा है, और ये तो पूरा भी नहीं है ना, इसको कंप्लीट करोगे तो ये कुछ इतना बड़ा हो जाएगा। खैर, तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि भले ही कितने सारे स्पर्म्स क्यों ना आ जाए, लेकिन एक ही स्पर्म की एंट्री ओवम के अंदर अलाउड होती है। और ये कौन मेक श्योर करता है, तो मैंने आपको अभी अभी जेली कोट के बारे में बताया था ना, जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर होती है ओवम में। तो ये जेली कोट जो है ना, ये मेक श्योर करती है कि भले ही कितने सारे स्पर्म्स क्यों ना आ जाए अटैक करने के लिए, लेकिन एंट्री जो है ना केवल एक ही स्पर्म को मिलेगी, केवल एक ही स्पर्म एक ओवम को फर्टिलाइज कर सकता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। आगे क्या हमारे पास, अच्छा तो ये पूरी प्रोसेस बताई जा रही है। तो बेसिकली ये ह्यूमन बींग्स का मैं आपको बता रही हूँ कि ह्यूमन बींग्स के अंदर fertilisation की प्रोसेस कैसे होती है। ये है क्या फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन सिस्टम, जिसके ऊपर हम अपने नेक्स्ट सेशन में एक बार फिर से डिस्कशन कर लेंगे, वहाँ पे मैं आपको डिटेल में समझाऊंगी। अभी के लिए आप ये समझ लीजिए कि ये क्या है, वेजाइना है, और ये क्या है, ये है यूट्रस। यूट्रस के ऊपर आपको कुछ इस तरह की दो ट्यूब्स दिखाई देती हैं, जिन्हें हम बोलते हैं क्या, फेलोपियन ट्यूब्स। अगर अभी समझ में नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम अपने नेक्स्ट सेशन में इस चीज़ को और डिटेल में कवर करेंगे, समझेंगे। ठीक है, अभी बस बेसिक समझने की कोशिश करो कि ये क्या है, एक फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, और ये क्या है, पूरा वेजाइना है। ठीक है, और यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि ये क्या है, यूट्रस है। फिर यूट्रस के ऊपर आपको जो है बेसिकली यूट्रस का शेप आपको इन्वर्टेड पियर शेप दिखाई देगा कि जो पियर है आपने इसको क्या किया है, उल्टा करके रख दिया है। ठीक है, और यहाँ से हम बोलते हैं कि दो ट्यूब्स निकल के आती हैं जिनको हम बोलते हैं फेलोपियन ट्यूब्स, और एक एक फेलोपियन ट्यूब के साथ एक एक क्या कनेक्टेड है, ओवरी कनेक्टेड है। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में हम बोलते हैं कि यूट्रस एक होता है, उससे अटैच्ड दो फेलोपियन ट्यूब्स होती हैं, और एक पेयर होता है किसका, ओवरीज का, एक लेफ्ट वाली ओवरी और एक राइट वाली ओवरी। ठीक है, तो ये जो हम बात कर रहे हैं ना कि फीमेल गैमेट, ओवम और एग, ये कहाँ बनता है, तो ये बनता है इसी ओवरी के अंदर। ठीक है, इन्हीं ओवरीज के अंदर एक एक करके, कभी इस ओवरी में, फिर नेक्स्ट टाइम इस ओवरी में, फिर नेक्स्ट टाइम इस ओवरी में, तो एक एक करके हम बोलते हैं कि ओवम या जो फीमेल गैमेट है वो एक एक ओवरी में बनता है। फिर इसके बाद में क्या होगा, ये जो ओवम है ये ओवरी में तो नहीं रहेगा, ये बाहर निकलेगा। बाहर कहाँ जाएगा, तो ये जो फेलोपियन ट्यूब है ना इसी में जाएगा। तो सपोज यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि अभी इस बार इस वाली ओवरी में एग का फॉर्मेशन हुआ है, और ये जो एग है, ये जो ओवम है, ये कहाँ जाएगा, फेलोपियन ट्यूब में। तो देखो यहाँ पे हम बोलते हैं कि फेलोपियन ट्यूब में एग आ चुका है, ये यहाँ पे हम बोलते हैं कि एग आ चुका है। अब क्या होगा, वेजाइना के थ्रू और जो स्पर्म्स होंगे वो कहाँ एंटर कर जाएंगे, जो फीमेल बॉडी का बेसिकली आप बोल सकते हो कि जो यूट्रस होगा वहाँ पे एंटर कर जाएंगे। ठीक है, तो वेजाइना के थ्रू जो स्पर्म्स हैं, जो मेल गैमेट्स हैं, वो कहाँ आ चुके हैं, यूट्रस में आ चुके हैं। यूट्रस से जान, यूट्रस में आने के बाद वो कहाँ जाएंगे, फिर इसके बाद में वो पहुंचेंगे कहाँ, फेलोपियन ट्यूब तक। क्यों? क्योंकि एग जो है वो फेलोपियन ट्यूब में ही है, स्पर्म को ही मूवमेंट करना पड़ता है। सबसे पहले तो फीमेल बॉडी के अंदर जाना, फीमेल बॉडी के अंदर भी हम बोलते हैं कि बर्थ कैनाल, वेजाइना वगैरह के थ्रू कहाँ पहुँचना, यूट्रस में पहुँचना, यूट्रस के बाद में कहाँ जा, कहाँ तक जाना, फेलोपियन ट्यूब तक जाना। क्यों? क्योंकि एग तो वही है ना। तो सभी के सभी जितने भी स्पर्म्स हैं वो हम बोलते हैं कि एग के कांटेक्ट में आ जाते हैं, ओवम के कांटेक्ट में आ जाते हैं, लेकिन केवल एक ही जो ओवम, अ, स्पर्म होगा वो ओवम के अंदर जो है ना कुछ इस तरीके से देखो, जैसे इतने सारे स्पर्म्स हैं लेकिन केवल यही वाला जो स्पर्म है ये इस ओवम के अंदर एंटर करता है। और स्पर्म का भी केवल जो हेड वाला पार्ट होता है ना सिर्फ वो, क्योंकि उसी से मतलब होता है, टेल वेल से अब मतलब नहीं होता है ना। टेल का तो काम क्या था, सिर्फ स्पर्म के मूवमेंट को फैसिलिटेट करना। और माइटोकॉन्ड्रिया हम बोल रहे थे कि, कि इतना जो डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ रहा है स्पर्म्स को, इसके लिए एनर्जी तो चाहिए है ना, तो वो एनर्जी सप्लाई करना माइटोकॉन्ड्रिया का काम भी बस इतना ही था। अब आगे किसका काम होगा, स्पर्म के हेड रीजन का ही काम होगा। क्यों? क्योंकि उसके पास क्या है, न्यूक्लियस है, और न्यूक्लियस के पास क्या है भाई, जेनेटिक मटेरियल है, जीन्स हैं। तो अब काम होगा किसका, स्पर्म के हेड का। तो केवल स्पर्म का एक ही स्पर्म का जो हेड है वो ओवम के अंदर बेसिकली आ जाता है, ठीक है। और फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि, अ, फ्यूजन हो जाता है, और फ्यूजन से हम बोलते हैं कि क्या बोलते हैं इस प्रोसेस को, हम fertilisation बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ और कि जैसे ही एक स्पर्म की एंट्री हो जाती है ना एक ओवम के अंदर, तो ओवम के आप बोल सकते हो कि बाहर जो है ना कुछ और मेम्ब्रेन्स बन जाती हैं। क्यों बन जाती हैं ये मेम्ब्रेन्स? ताकि फर्दर और स्पर्म्स उसमें एंटर ना कर पाएँ, ठीक है। ये हम और डिटेल में पढ़ेंगे अपने अपकमिंग सेशन में। चलो अभी के लिए बस इतना ही काफ़ी है, ठीक है। चलो अब क्या है, though many sperms try to enter the egg, only one sperm is successful in entering the egg. When the head of the sperm enters the egg, then the nucleus of the sperm cell fuses with the nucleus of the egg cell to form a nucleus. क्या बोला जा रहा है यहाँ पे कि जब head of the sperm egg के अंदर एंटर करता है तो दोनों का ही जो न्यूक्लियस है, किसका न्यूक्लियस, स्पर्म सेल का न्यूक्लियस और एग सेल का जो न्यूक्लियस है वो फ्यूज कर जाते हैं और क्या बनाते हैं, एक नया न्यूक्लियस बना देते हैं। The fusion of the nucleus of a sperm with the nucleus of the egg to form a new cell called fertilized egg or zygote. The tail of the successful sperm entering the egg remains outside. जो टेल वाला होता है वो पोर्शन बाहर ही रह जाता है। All the multicellular animals including humans start their life from a single cell called zygote through sexual reproduction. तो यहाँ पे बोला गया है कि जितने भी मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, अ, उसमें ह्यूमन बींग्स भी शामिल हैं, वो उन सभी की जो लाइफ की जो शुरुआत है वो कहाँ से होती है, सिंगल सेल जाइगोट के साथ ही होती है।
आई बात समझ में? चलो, और ये जाइगोट कब बनता है? डेफिनेटली जब क्या होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगी। अब इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अब हम आ जाते हैं टाइप्स ऑफ fertilisation के ऊपर। fertilisation प्रोसेस कैसे होती है वो मैंने आपको समझा दी। अब टाइप्स क्या क्या हैं इसके। The fertilization of an egg by a sperm can take place either inside the body of the female animal or outside the body of the female animal. अभी अभी जो मैंने आपको ह्यूमन बींग्स में fertilisation कैसे होता है, ये वाला डायग्राम जो हमने सीखा था ना, ये डायग्राम किसका था? ये हम बोलते हैं कि ह्यूमन बींग्स में कैसे fertilisation होता है, ये मैंने आपको यहाँ पे सिखाया था इस डायग्राम में। लेकिन अब देखो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि जो fertilisation है ना, वो ज़रूरी नहीं है कि फीमेल की बॉडी के अंदर हो ही। कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे भी होते हैं जिनमें fertilisation होगा, यानी कि वो ऑर्गेनिज्म सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू रिप्रोड्यूस करेंगे, लेकिन उनकी, उनका जो प्रोसेस होगी ना fertilisation की, वो फीमेल बॉडी के अंदर नहीं होती है, वो फीमेल बॉडी के बाहर होती है। तो फीमेल, तो बेसिकली आप बोल सकते हो कि fertilisation की प्रोसेस कहाँ हो रही है, मेल बॉडी के अंदर, फीमेल बॉडी के अंदर हो रही है या नहीं हो रही है, उसके बेसिस पे fertilisation हम बोलते हैं कि दो टाइप की होती है। एक है एक्सटर्नल fertilisation और दूसरी है internal fertilization. This leads to two modes of fertilization in animals, internal and external. Internal fertilization मतलब क्या कि जो fertilisation जो कि फीमेल बॉडी के अंदर हो रही है उसे हम बोलेंगे इंटरनल fertilisation. फिर in internal fertilization the female animals eggs are fertilized by sperms inside her body. Internal fertilization में हम बोलते हैं कि फीमेल बॉडी के अंदर ही स्पर्म्स क्या करेंगे, एग्स को बेसिकली uh, जो फीमेल का जो गैमीट है, फीमेल एग जो है, उसको जाकर के स्पर्म फर्टिलाइज करेगा। In internal fertilization the male animal puts his sperms into female animal's body and these sperms then fertilize the eggs inside her body. For example, in human beings, uh, male puts his sperms inside a woman's body. Clear है इतना? चलो, These sperms then fertilize the egg inside the woman's body. ये सब चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। This type of fertilization in which the fusion of a male gamete and a female gamete uh, occurs inside the body of the female animal is called internal fertilization. तो बस इतना ध्यान रखना है कि internal fertilization में होता क्या है कि जो male animal होगा वो female animal की body के अंदर अपने sperms को release करेगा। ये sperms बाकायदा जो है कहाँ तक पहुँचेंगे, egg के लेवल तक पहुँचेंगे, female gamete के लेवल तक पहुँचेंगे और उसको जाकर के फर्टिलाइज कर देंगे। तो ये सब कहाँ हो रहा है, फीमेल बॉडी के अंदर हो रहा है। मैंने आपको बताया ना कि मेल क्या करेगा, अपनी बॉडी के जो स्पर्म्स हैं वो रिलीज कर देगा फीमेल बॉडी के अंदर। तो जो भी fertilisation की प्रोसेस होगी वो कहाँ होगी, फीमेल बॉडी के अंदर, इसलिए इसको हम कहते हैं इंटरनल fertilisation. अब हम बात करते हैं किसकी, एक्सटर्नल fertilisation की। अच्छा, अभी इंटरनल चलो ये क्या, Internal fertilization takes place in very large number of animals such as human beings, cows, dogs, cats, tigers, lions, rabbits, deer, horse, birds such as hen, sparrow, crow, pigeon, etc. Reptiles such as lizards, snakes and crocodile, etc. And insects such as silk moth, housefly and butterfly, etc. तो आपको पता होना चाहिए ना कि इंटरनल fertilisation कहाँ कहाँ हो सकता है, कौन कौन से ऑर्गेनिजम्स में हो सकता है। तो ह्यूमन बींग्स में होगा, काउज में, डॉग्स में, कैट्स में, टाइगर्स, लॉयंस, इन सब में होगा, है ना। बर्ड्स में भी होता है, हैन, स्पैरो, क्रो, पिजन वगैरह में, रेप्टाइल्स यानी कि छिपकली वगैरह, सांप वगैरह में भी होता है, क्रोकोडाइल में भी इंटरनल fertilisation ही होता है, इंसेक्ट्स में भी होता है। In all these animals the fertilization occurs inside the body of the female animal. Clear है? चलो फिर इसके बाद में अब हम आ जाते हैं एक्सटर्नल fertilisation पे कि the fertilization which takes place outside the female body is called external fertilization. कि अब क्या हो रहा है, ऐसा नहीं है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है तो मेल और फीमेल गैमेट्स का हम बोल रहे हैं कि फ्यूजन जो है ना हमेशा फीमेल की बॉडी के अंदर ही होगा, ऐसा नहीं है। ये भी पॉसिबल है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो fertilisation हो रहा है, मेल और फीमेल गैमेट्स का जो फ्यूजन हो रहा है वो फीमेल बॉडी के बाहर हो, और ऐसे टाइप को हम क्या कहते हैं, एक्सटर्नल fertilisation कहते हैं। In external fertilization, the female animal's eggs are fertilized by the sperms outside her body. In frogs, the most and most fishes, the fertilization of eggs occurs outside the female animal's body. अच्छा ये बताओ, अभी मैंने क्या बताया कि इंटरनल fertilisation में क्या होता है कि मेल क्या करेगा, अपने स्पर्म्स को फीमेल बॉडी के अंदर रिलीज कर देता है, और ये स्पर्म्स क्या करते हैं, फीमेल बॉडी के अंदर बेसिकली ट्रैवल करते हैं और कहाँ तक पहुँचते हैं, फीमेल गैमेट तक पहुँच जाते हैं। तो इस प्रोसेस में क्या हो रहा है, केवल जो मेल गैमेट है वो बाहर निकल रहा था। भाई क्या बताया मैंने कि मेल जो है अपने जो गैमेट्स हैं, जो स्पर्म्स हैं, वो फीमेल बॉडी में रिलीज कर देगा, यानी कि मेल गैमेट तो बाहर निकले हैं, है ना, मेल गैमेट बाहर निकले हैं, लेकिन फीमेल जो गैमेट है, जो एग ओवम है, वो बाहर नहीं निकलता। लेकिन जब हम बोल रहे हैं कि इसमें एक्सटर्नल fertilisation में कि fertilisation होगा कहाँ, बॉडी के बाहर होगा, फीमेल बॉडी के अंदर नहीं होगा। इसका मतलब क्या कि इस बार fertilisation में ना सिर्फ मेल गैमेट बाहर निकलेगा बॉडी से, बल्कि फीमेल गैमेट भी फीमेल बॉडी से बाहर निकलेंगे। जब बाहर निकलेंगे एग्स या ओवम तभी तो उनका fertilisation पॉसिबल है ना, ऐसे कैसे पॉसिबल है नहीं तो। चलो अब यहाँ पे बोला गया है कि एक्सटर्नल fertilisation आपको कहाँ देखने को मिलेगा, तो फ्रॉग्स में और मोस्ट फिशेज में एक्सटर्नल fertilisation ही होता है। In external fertilization the male and the female animals release their sperms and eggs in water where fertilization takes place by collisions between sperms and eggs. अब होता क्या है कुछ इस तरीके से कि पानी में हम बोलते हैं कि जैसे ये दोनों फिशेज हैं, एक मेल है और एक फीमेल है, ठीक है। फीमेल ने क्या करे हैं, अंडे दे दिए हैं, और मेल फिश ने क्या कर दिया है, स्पर्म्स को जो है पानी में रिलीज कर दिया है। तो अंडों और स्पर्म्स के बीच में हम बोलते हैं कि कोलिजन्स होते हैं, जिसके कारण जो एग्स हैं वो फर्टिलाइज हो जाते हैं by the sperms. For example, the males and the females or the frogs and the fishes release their sperms and eggs in the water in which they live. जहाँ पे वो रहते हैं उसी पानी में वो रिलीज कर देते हैं। The sperms then collide with the eggs and fertilize them outside the body of the female frog और फिश।
External fertilization is very common in aquatic animals such as frog, fish and starfish etc. In these animals, fertilization takes place in water. ठीक है, तो अच्छा एक मुझे बात बताओ, हमने इंटरनल fertilisation के कई सारे एग्जांपल्स देखे, मतलब कहाँ कहाँ होता है इंटरनल fertilisation, कौन कौन से ऑर्गेनिज्म में पॉसिबल है वो हमने देखा, और कई सारे ऑर्गेनिजम्स हमने देखे, ह्यूमन बींग्स भी उसमें शामिल हैं, बटरफ्लाइज वगैरह भी उसमें शामिल है, है ना, लॉयन टाइगर वगैरह, ये सब उन सब चीज़ों में शामिल है इंटरनल fertilisation में। लेकिन जब बात आती है एक्सटर्नल fertilisation की, तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि ऑर्गेनिजम्स का नंबर लिमिटेड क्यों है। भाई हमने बात करी किसकी, फिशेस की, हमने बात करी किसकी, मेंढकों की, यानी कि फ्रॉक्स की। तो ये जो भी ऑर्गेनिज्म है केवल इन्हीं में क्यों हो रहा है एक्सटर्नल fertilisation? क्योंकि एक्सटर्नल fertilisation होने का भी ना एक बहुत बड़ी कंडीशन रिक्वायर्ड है, और कंडीशन क्या है? पानी की प्रेजेंस। किसकी प्रेजेंस? पानी की प्रेजेंस। अगर पानी नहीं होगा तो शायद एक्सटर्नल fertilisation हो ही ना पाए। क्यों ना हो पाए? भाई देखो, हमारे जो फिशेज हैं वो तो पानी में ही रहती हैं। अगर हम अपने बात करेंगे मेंढकों की, तो जब आप क्लास नाइन्थ में जाओगे ना तो आप एनिमल किंगडम पढ़ोगे, तो वहाँ पे आपके पास एक क्लास आएगी एनिमल किंगडम में, एम्फीबिया। और उस एम्फीबिया क्लास में जो है ना हमारे जितने भी फ्रॉग्स वगैरह जो हैं, टोड्स वगैरह जो हैं, ये सब किस में आते हैं? एम्फीबिया क्लास में ही आते हैं। एम्फीबिया का मतलब क्या होता है? एम्फी मतलब कि दो, ठीक है। और तो बेसिकली एम्फीबिया में आने वाले जितने भी Animals होते हैं ना, वो डुअल लाइफ जीते हैं। डुअल लाइफ जीने का मतलब क्या है? अगर आप मेंढकों की बात करें, हम फ्रॉग्स की बात करें, तो ये पानी में भी रहते हैं और लैंड पर भी रहते हैं। हम अगर इनसे पूछने जाएं कि भाई या तो आप पानी में ही रह लो मछली की तरह, या आप लैंड पर ही रह लो जैसे कि बर्ड्स, इंसेक्ट्स और बाकी Animals रहते हैं, ह्यूमन बींग्स रहते हैं। ये दोनों दोनों चीज़ें क्या कर रहे हो? क्या आप पानी में भी रह लेते हो और लैंड पे भी रह लेते हो? तो वो आपसे ज़रूर ये बात बोलने वाले हैं कि भाई हमको कोई दिक्कत नहीं है, हम तो रह सकते हैं लैंड पर, है ना, हम हमारे बॉडी में ऐसी अडाप्टेशंस हैं कि हम लैंड पे सर्वाइव कर सकते हैं। लेकिन एक बड़ा मुद्दा ये है कि जब बात होती है रिप्रोडक्शन की प्रोसेस की, तो हमको पानी में जाना ही पड़ता है। अगर हम पानी में नहीं जाएंगे तो रिप्रोडक्शन की प्रोसेस नहीं हो पाएगी। क्यों नहीं हो पाएगी? क्योंकि हमारे जो फ्रॉग्स हैं ना, उनमें क्या होता है, एक्सटर्नल fertilisation हो रहा है। मतलब कि जो भी fertilisation होगा वो फीमेल बॉडी के बाहर होगा। फीमेल बॉडी के बाहर कैसे पॉसिबल होगा? जब मेल और फीमेल गैमेट्स दोनों ही रिस्पेक्टिव पेरेंट की बॉडी से बाहर आ जाएंगे। अब हुआ क्या कि चलो फीमेल गैमेट्स तो हम बोलते हैं कि एक्स तो हम बोलते हैं कि बाहर आ गए, ठीक है। अब इसके बाद में मेल अपनी बॉडी से, जो मेल फ्रॉग होगा वो अपनी बॉडी से क्या रिलीज करेगा, स्पर्म्स वगैरह वो रिलीज करेगा। अब इन स्पर्म्स को क्या करना है, फीमेल के जो गैमेट्स हैं, एग्स जो है, वहाँ तक जाना है। तो कैसे जाएगा? तो ऑब्वियस सी बात है, जिस पानी में वो प्रेजेंट होगा ना, उसी में स्विम करते हुए वो वहाँ पे पहुँच पाएगा। तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि हमारे जो फ्रॉग्स वगैरह जो है ना, इनकी डिपेंडेंसी जो है पानी के ऊपर वो जा नहीं रही है।
क्योंकि इनकी डिपेंडेंसी नहीं जा रही है पानी से, इसलिए इनको पानी में आना ही पड़ता है। बाकी ये रह लेंगे लैंड पर, लेकिन जब बात आती है रिप्रोडक्शन की तब इनको पानी में जाना ही पड़ता है। तो एक मेजर कंडीशन आप बोल सकते हो ये भी हो सकती है एक्सटर्नल, अ, fertilisation की कि क्या पानी प्रेजेंट होना ही चाहिए। इसीलिए जो मोस्टली हमारे जो एक्वेटिक Animals हैं उन्हीं में एक्सटर्नल fertilisation आपको देखने को मिलेगा। चलो अब हम बढ़ जाते हैं आगे। आगे क्या है हमारे पास? अच्छा, अब हमें fertilisation इन एग्स को, अ, इन फ्रॉग्स को थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करना है कि ड्यूरिंग स्प्रिंग सीजन या rainy season frogs move to the water in ponds and slow moving streams. तो बेसिकली जब भी स्प्रिंग सीजन या बरसात का महीना आता है तो जो फ्रॉग्स वगैरह जो होते हैं वो जो तालाब वगैरह होता है उसके पानी में आ जाते हैं, या स्लो मूविंग स्ट्रीम्स, यानी कि मतलब देखो इनको ना बहता हुआ पानी नहीं चाहिए है, इनको थोड़ा सा ठहरा हुआ पानी चाहिए है, स्टेगनेंट पानी चाहिए है। जैसे तालाब वगैरह का जो पानी होता है वो कोई बहुत स्पीड में बहता नहीं है। तालाब तो एक ही एरिया में लिमिटेड होता है ना, नदी थोड़ी कि वो बह जाएगा उसका पानी। तालाब का पानी तो हमेशा खड़ा ही रहता है, स्टेगनेंट होता है ना। तो ऐसे, अ, रुके हुए ठहरे हुए पानी को प्रेफर करते हैं कौन? फ्रॉग्स। किस चीज़ के लिए? रिप्रोडक्शन की प्रोसेस के लिए। तो और अगर स्ट्रीम्स भी है तो कैसी है? स्लो मूविंग स्ट्रीम है। फिर when the male frog and the female frog come together, the female frog lays hundreds of eggs in the water. जब मेल और फीमेल फ्रॉग, अ, आते हैं, कंबाइन करते हैं, they, the female frog lays hundreds of eggs in water. जो फीमेल फ्रॉग है ना वो हंड्रेड्स ऑफ एग्स रिलीज कर देती है पानी में। Unlike the hen's eggs, frogs' eggs are not covered by the hard shell. ये आपको मेरे पीछे एक इमेज दिखाई दे रही होगी, ये बताएं क्या है? ये सब मेंढक के अंडे ही हैं। यूजुअली जब हम अंडों की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में एक इमेज बैठी रहती है और वो है किसकी? मुर्गी के अंडे की, है ना। अ, बहुत सारे बच्चे जो एग्स हैं वो खाते भी होंगे, तो उनको पता होगा कि, अ, जो मुर्गी का अंडा होता है उसके अंदर बाकायदा एक, जब वो बॉईल हो जाता है तो आपको वो चीज़ें और क्लियर दिखाई देती है। एक वाइट पोर्शन होता है जिसको हम एल्ब्यूमिन कहते हैं, उसके अंदर एक येलो पोर्शन होता है जिसको हम क्या कहते हैं, योक कहते हैं। तो ये तो बात हुई किसकी, एक बॉइल्ड एग की। लेकिन अगर जब आप एग को बॉईल नहीं करते हो, जो कच्चा अंडा होता है, रॉ अंडा होता है, उसमें भी जो है ना आपको योक आसानी से दिखाई दे जाता है। तो अच्छी बात क्या होती है कि ये अंदर जो भी जेली लाइक सब्सटेंस प्रेजेंट होता है, जो भी योक वगैरह होता है, एल्ब्यूमिन वगैरह जो भी होता है, उसके बाहर एक प्रोटेक्टिव कवरिंग प्रेजेंट होती है। कैल्शियम की बनी हुई क्या होती है, एक कवर प्रेजेंट होता है जिसको हम क्या कहते हैं, शेल बोलते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं मेंढकों के अंडों की, तो एज सच मेंढकों के अंडों पर के ऊपर कोई भी शेल प्रेजेंट नहीं होता है।
कोई भी शेल हम बोलते हैं कि प्रेजेंट नहीं होता है। देखो ये सब क्या है, ये सब हम बोलते हैं कि मेंढक के अंडे ही हैं। तो ये रहा एक मेंढक का अंडा, ये दूसरा, ये तीसरा, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, बहुत सारे। तो ये आपको ये जेली लाइक एक वो ना मटेरियल नहीं लग रहा है, ये पूरा का पूरा क्या है, जेल है। अब एक बात बताओ, अगर इस जेल को उठा करके आप क्या करोगे, ऐसे ही आ, खुली हवा में, खुली धूप में रख दोगे तो ये पूरा का पूरा जो जेली मटेरियल है ये सूख नहीं जाएगा। और अगर ये सब्सटेंस सूख गया, ये मटेरियल सूख गया, मतलब क्या कि अंडे सूख गए। और अगर अंडे सूख गए इसका मतलब क्या कि यहाँ से जो भी पॉसिबिलिटी थी रिप्रोडक्शन की प्रोसेस की, वो पॉसिबिलिटी चली जाएगी। और अगर रिप्रोडक्शन नहीं हुआ तो फिर नए मेंढक कहाँ से आएंगे। तो एक और मेजर यहाँ पे मैंने आपको पॉइंट बता दिया है कि जो मैं बोल रही हूँ ना कि फ्रॉग्स की जो डिपेंडेंसी है वो पानी के ऊपर, वो जा ही नहीं रही है। क्यों नहीं जा रही? क्योंकि उनको रिप्रोडक्शन कहाँ करना रहता है, पानी में ही करना पड़ता है, है ना। क्यों? क्योंकि उनमें रिप्रोडक्शन कैसा होता है, एक्सटर्नल होता है। मेल की बॉडी से और फीमेल की बॉडी से दोनों से ही गैमेट जो है ना बाहर निकल आते हैं। अब फीमेल की एग गैमेट्स, फीमेल गैमेट्स तक मेल गैमेट्स को पहुंचना है तो वो कैसे पहुंचेगा, उड़ के तो पहुंचेगा नहीं, पंख तो है नहीं उसके, ऑब्वियस सी बात है उसको तैरना ही पड़ेगा, है ना। तो तैरने के लिए पानी तो होना चाहिए, तो इसलिए पानी में उनको जाना पड़ता है। एक और चीज़ जिसके कारण आ, उनकी पानी की डिपेंडेंसी ख़त्म नहीं हो रही है वो ये है कि उनके जो अंडे होते हैं ना उनके ऊपर कोई शेल नहीं होती है। मुर्गी के अंडे के ऊपर शेल होता है, आपने देखा है, लेकिन फ्रॉग्स के एग्स के ऊपर किसी भी तरह का कोई कवर नहीं होता है, कोई शेल नहीं होता है। तो अगर हमने इस पूरे के पूरे सपोज हम बोलते हैं कि फीमेल फ्रॉग ने क्या किया है, पानी में नहीं, इस बार उसने लैंड पर ही क्या दिए हैं, अंडे दे दिए हैं, एग्स ले कर दिए हैं। तो होगा क्या, over a period of time ये जो एग्स हैं वो पूरे टाइम जो है ना हवा और सनलाइट के कांटेक्ट में रहेंगे और पूरे के पूरे जो एग्स हैं वो सूख जाएंगे। अब अगर एग्स ही सूख गए इसका मतलब क्या, एग्स क्या होगा, डेड हो गए। तो अब इनमें जो भी रिप्रोडक्शन होने वाला था वो नहीं होगा, नए अंडे हम बोलते हैं कि उनका वेट करना पड़ेगा। तो सीधी सी बात है कि अंडे सूख ना जाएं एयर के कांटेक्ट में, सनलाइट के कांटेक्ट में, इसीलिए जो फीमेल फ्रॉग्स हैं वो अपने अंडे कहाँ रिलीज़ करती हैं, वो अपने अंडे हम बोलते हैं कि पानी में ही रिलीज़ करती हैं ताकि अंडे सूखे ना। इसीलिए हम बोल रहे हैं कि जो मेंढक है ना उनकी पानी की जो डिपेंडेंसी है वो जा नहीं रही है। कहने को वो ज़मीन पे भी रह लेते हैं, लैंड पर भी रह लेते हैं, लेकिन जब आ, हम बोलते हैं कि रिप्रोडक्शन की बात आती है तो उनको पानी में जाना ही पड़ता है, उनका अपनी अलग एक समस्या है, ठीक है। तो when the male and the female frog come together, the female frog lays hundreds of eggs in the water. Unlike the hen's egg, the frog's eggs are not covered by hard shells. The frog's eggs are very delicate, बहुत delicate होते हैं frogs के eggs. A layer of jelly holds the frog's eggs together and provide a protection to the eggs. अब देखो, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया कि ये भी क्या है, ये भी फ्रॉग का एग है, ये भी फ्रॉग का एग है, ये जितने भी फ्रॉग्स के एग हैं इन सबको एक जेली लाइक मटेरियल क्या करके रखी हुई है, पकड़ के रखी हुई है, है ना। अलग अलग आपको फ्रॉग्स के एग दिखाई नहीं दे रहे होंगे। तो ये सभी एक साथ कंबाइंड कैसे हैं, क्योंकि एक जेली लाइक मटेरियल है जो कि इन सभी फ्रॉग्स के एग्स को जो है ना होल्ड करके जिसने रखा हुआ है। When the female frog lays hundreds of eggs at the same time, the male frog releases millions of sperms from its body. अब जिस समय पे फीमेल फ्रॉग अपनी बॉडी से एग्स रिलीज करती है, हंड्रेड्स ऑफ एग्स, उसी टाइम पे मेल फ्रॉग भी क्या करेगा, अपनी बॉडी से स्पर्म्स रिलीज करेगा, लेकिन वो भी कैसे, मिलियंस इन नंबर। अब सवाल ये है कि मैम फीमेल फ्रॉग ने तो जो है ना हंड्रेड्स ऑफ एग्स रिलीज किए थे, तो ये जो मेल फ्रॉग है इसको इतने सारे स्पर्म्स रिलीज करने की क्या ज़रूरत पड़ गई? चलो इसके ऊपर भी हम बात करेंगे, लेकिन आगे। The sperms swim randomly in the water with the help of their long tail. अब स्पर्म क्या करते हैं, अपने लॉन्ग टेल के हेल्प से पानी में रैंडमली क्या करते हैं, स्विम करते हैं। When the sperms of the frog come in contact with the eggs floating in the water, then fertilization takes place. और हम बोलते हैं कि जैसे ही फ्लोटिंग या स्विमिंग एग जो है, स्विमिंग हम बोलते हैं कि स्पर्म जो है फ्रॉग का, वो एक फ्लोटिंग एग के कांटेक्ट में आएगा तो बस fertilisation हो जाएगा। This type of fertilization in which the fusion of a male gamete and a female gamete takes place outside uh, place body of the female animal is called external fertilization. Just like frogs, external fertilization also takes place in fish. When the male fish and the female fish come together in water, the female fish lays hundreds of eggs in water and at the same time the male fish releases millions of sperms in the water. जैसे हमने इसकी बात करी है ना, फ्रॉग्स की बात करी है, वैसे ही फिशेस में भी एक्सटर्नल fertilisation होगा। फीमेल फिश जो होगी वो हंड्रेड्स ऑफ एग्स रिलीज़ कर देती है पानी में, और जो मेल फिश है वो मिलियंस ऑफ स्पर्म रिलीज़ कर देते हैं पानी में, और फिर पानी में ही प्रेजेंट दोनों गैमेट्स का क्या होगा, फ्यूजन होगा, कोलिजन होगा, और इसके बाद में fertilisation हो जाएगा, फ्यूजन हो जाएगा। When the sperms come in contact with the eggs, the eggs gets fertilized. In this way, the female fish's eggs are fertilized by the sperm outside its body. This is also known as the external ex, uh, fertilization. ठीक है, चलो अब इसके बाद में though the animals like frog and fish which undergo external fertilization lay hundreds of eggs, all the eggs do not get fertilized and hence do not develop into new frogs or fishes. अब देखो हुआ क्या, जैसे कि मैंने आपको बताया फिश का केस भी बता दिया और फ्रॉग्स का भी बता दिया कि फीमेल जो फ्रॉग होगी वो क्या करेगी, हंड्रेड्स ऑफ एग रिलीज कर देगी, जो मेल फ्रॉग होगा वो मिलियंस ऑफ स्पर्म्स रिलीज कर देगा। तो यहाँ पे हमें ये काउंट देखकर ऐसा समझ में आ रहा है कि हंड्रेड एग्स के लिए कितने स्पर्म्स रिलीज हुए हैं, मिलियंस ऑफ स्पर्म्स रिलीज हुए हैं। इसका मतलब क्या कि अगर कुछ स्पर्म्स बीच में कहीं डैमेज भी हो गए फिर भी इतने सारे सफिशिएंट यू नो नंबर में है स्पर्म्स कि सभी के सभी हंड्रेड एग्स को वो क्या कर सकते हैं, फर्टिलाइज कर सकते हैं। इसका मतलब क्या कि अगर एक बार एक मेल और एक फीमेल फ्रॉग ने क्या किया है, रिप्रोडक्शन करने की सोची है, तो एक टाइम पे क्या हंड्रेड न्यू फ्रॉग्स प्रोड्यूस हो सकते हैं? क्योंकि फीमेल तो क्या कर रही है, हंड्रेड एग्स रिलीज कर रही है, और मेल हम बोलते हैं कि मिलियंस ऑफ स्पर्म्स रिलीज कर रहा है। तो अगर बीच में कहीं कुछ स्पर्म्स की गड़बड़ हो भी गई है, है ना, पानी में हम तो कहते हैं कि अगर बह भी गए हैं तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, इतने स्पर्म्स तो प्रोड्यूस हो ही जाते हैं कि वो हंड्रेड एग्स को क्या करें, फर्टिलाइज कर सकें। तो क्या ये पॉसिबल है कि एक बार की रिप्रोडक्शन की प्रोसेस से मेल और फीमेल फ्रॉग में हंड्रेड ऑफ फ्रॉग्स जो है ना प्रोड्यूस हो जाएंगे, रिप्रोड्यूस हो जाएंगे? ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? तो चलो यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे यही बोला गया है कि all the eggs do not get fertilized and hence do not develop into new frogs. सभी के सभी एग्स जो हैं वो फर्टिलाइज नहीं होते हैं, और अगर फर्टिलाइज नहीं होंगे तो फिर न्यू फ्रॉग्स भी वहाँ से कैसे डेवलप हो पाएंगे? ऐसा क्यों होता है? तो देखो, फ्रॉग या फिश की अगर हम बात करें, lay eggs and release sperms in the water. Many of these eggs and sperms are carried away by the movement of water, wind और rainfall and hence all the eggs do not get fertilized. ठीक है, तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि पानी में अंडे दे तो दिए, लेकिन ज़रूरी थोड़ी कि वो अंडे वहीं के वहीं रहेंगे। अब भाई वो तो पानी है ना, तेज़ अगर हवा चल गई तो पानी में हम बोलते हैं कि लहरें बन गई, पानी में लहरें बन गई तो क्या हुआ, पानी जब फ्लो करने लगा तो उन लहरों के साथ में वो जो अंडे हैं वो भी फ्लो करने लगे, वो बह गए। इसके अलावा हम बोलते हैं कि बारिश होने लगी है, है ना, और हम बोलते हैं कि पानी में किसी तरह का मूवमेंट हो गया है, तो इस मूवमेंट से क्या होगा कि जो स्पर्म्स होंगे, जो एग्स होंगे पानी में, वो भी हो जाएंगे मूव, वो भी आज हो जाएंगे, आगे बढ़ जाएंगे, जिसके कारण उनका fertilisation नहीं हो पाएगा। फिर इसके बाद में many of the eggs of the frogs and the fishes are eaten up by other animals which live in the water. अब भाई अगर उनने अंडे और अपने स्पर्म्स दे दिए हैं तो बाकी जो एक्वेटिक Animals रह रहे होंगे पानी में, उनको वो जाकर के मना थोड़ी ना कर सकते कि सुनो हमने अपने अंडे दे दिए हैं, अब आप जाकर के उसको डैमेज नहीं पहुंचाओगे। भाई कोई भी दूसरा एनिमल आएगा उसको तो वो खाने की चीज़ है ना उसके लिए, तो वो उसको खा करके चला जाएगा। तो इस हिसाब से क्या होगा कि माना हंड्रेड्स ऑफ एग्स रिलीज़ किए गए थे फीमेल फ्रॉग या फीमेल फिश द्वारा, लेकिन आप बोल देख सकते हो कि कुछ पानी में यूं ही बह जा रहे हैं, कुछ को Animals आकर के खा रहे हैं। मेनी ऑफ द लार्वे, अच्छा चलो ठीक है, एक बार हम बोलते हैं कि fertilisation हो भी गया, fertilisation के बाद हम बोलते हैं कि क्या बनेगा, जाइगोट बनेगा, जाइगोट से हम बोलते हैं कि लार्वे बनते हैं। तो ये जो लार्वे हैं, ये जो यंग वंस हैं फ्रॉग और फिश के, which are hatched from the fertilized eggs are eaten up by the other animals in water and fail to develop into adult frogs. Basically जब हम इस चैप्टर में थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे तो हम फ्रॉग्स में मेटामॉर्फोसिस की भी प्रोसेस देखेंगे। हम वहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे लार्वे से एक, आप बोल सकते हो कि एडल्ट फ्रॉग जो है बनता है, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस, जिसके ऊपर हम बात करेंगे। तो यहाँ पे हमने बोला कि एग्स हम बोलते हैं कि फर्टिलाइज हो गए। अब इन फर्टिलाइज्ड एग से हम बोलते हैं कि क्या बनता है, लार्वे बनते हैं। अब ज़रूरी नहीं है, अच्छा ये लार्वे रहते कहाँ हैं, ये पानी में ही रहते हैं। क्यों? क्योंकि जब शुरुआत मतलब ये जब लार्वे होते हैं ना तो ये बेसिकली हम बोलते हैं कि इनके हाथ पाँव नहीं होते हैं। मेंढकों के हमको पता है कि हाथ पाँव होते हैं, उनके फोर लिम्स होते हैं, हाइंड लिम्स होते हैं, पीछे वाले लिम्स, है ना। लेकिन जब लार्वल स्टेज आती है, होती है इनकी, तो लार्वा के पास एज सच कोई भी हाथ पाँव नहीं होते हैं। उनके पास एक टेल होती है और उसी टेल के हेल्प से क्या करते हैं, वो स्विम करते हैं। तो जब तक कि वो डेवलप नहीं हो जाते, ग्रो नहीं हो जाते, जब तक उनके पास हाथ पाँव नहीं आ जाते हैं, तब तक वो पानी में ही रहते हैं। जब वो एडल्ट फ्रॉग में ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे उसके बाद में वो लैंड पर आ सकते हैं, उसके पहले उनको पानी में ही रहना पड़ेगा। तो ये जो लार्वे होते हैं, कई बार इनको जो बाकी Animals हैं जो कि पानी में रह रहे हैं, एक्वेटिक Animals, वो आकर के खा करके चले जाते हैं। यानी कि या तो एग्स को ही खा लेंगे बड़े Animals, या फिर हम बोलते हैं कि जो फर्टिलाइज्ड एग हैं, जिससे कि हम बोलते हैं कि लार्वे बन चुके हैं, उन लार्वे को आकर के जो एक्वेटिक Animals हैं वो खा लेंगे। So out of hundreds of eggs laid by the female frog और female fish, only a few will survive to become adult. इसका मतलब कहने को तो हंड्रेड्स ऑफ एग्स जो है ना रिलीज करे थे फीमेल फ्रॉग ने, लेकिन उनमें से कुछ ही क्या होते हैं, सर्वाइव कर पाते हैं, जिनको किसी एनिमल ने खाया नहीं होता है, जिनका fertilisation होता है। fertilisation के बाद में हम बोलते हैं कि लार्वा बनता है, लार्वा हम बोलते हैं कि सर्वाइव भी कर जाता है। तो कुछ ही ऐसे आप बोल सकते हो कि एग्स होंगे जो कि सर्वाइव करेंगे और वो डेवलप हो जाएंगे किसमें, एडल्ट फ्रॉग में या फिर एडल्ट फिश में। फिशेस की भी सेम कहानी है। तो इसीलिए मैंने बोला कि ऐसा नहीं है कि एक बार अगर रिप्रोडक्शन हो रहा है, एक साइकिल चल रही है रिप्रोडक्शन की मेल और फीमेल फ्रॉग में, तो उस साइकिल से हंड्रेड्स ऑफ न्यू फ्रॉग्स जो हैं वो प्रोड्यूस हो जाएंगे। अगर ऐसा होता तो हमारे पूरे प्लेनेट अर्थ पर आज के डेट में जो है ना फिशेज और फ्रॉग्स ही होते हैं, हम तो कहीं दिखते ही नहीं। क्यों? क्योंकि एक बार रिप्रोडक्शन की साइकिल में हंड्रेड ऑफ फ्रॉग्स जो है ना वो प्रोड्यूस हो रहे हैं या हंड्रेड ऑफ फिशेज प्रोड्यूस हो रही हैं, तो ऐसा नहीं होता है। ठीक है, चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट क्या है। Since many of the eggs of frogs and fishes are carried away by the moving water, wind or rain, and many are eaten up by other animals, therefore the production of a large number of eggs is necessary to ensure the fertilization of at least a few of them. अब मेंढकों के पास, फिशेस के पास भी ये दिमाग होता है कि भाई हम जो अंडे दे रहे हैं या इनसे जो लार्वे बनेंगे वो बेसिकली जो बाकी के एक्वेटिक Animals होंगे उनके लिए वो क्या होगा, वो खाना होगा। तो पॉसिबिलिटीज़ हैं और बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि एक्वेटिक Animals आके क्या करें, उनके अंडों को खा जाएं या उनके लार्वे को खा जाएं। तो इसीलिए इतना उनके पास ज्ञान है, नॉलेज है, इसीलिए हम बोलते हैं कि वो लार्ज नंबर ऑफ एग्स जो है रिलीज़ करते हैं कि अगर 100 एग्स रिलीज़ करे हैं, उनमें से हम बोलते हैं कि 75 का fertilisation हो रहा है। ये हमने पहले डिस्कस कर लिया है कि जितने भी एग्स रिलीज होते हैं वो सबके सब फर्टिलाइज नहीं हो पाते हैं। क्यों? हवा चल गई, बारिश हो गई, कुछ तो भी हो गया, जिसके कारण क्या हुआ कि जो पूरे के पूरे एग्स हैं वो फर्टिलाइज नहीं हुए, कुछ एग्स जो है ना वो बह गए पानी में, आगे निकल गए। जिस रेंज तक स्पर्म्स थे उस रेंज के बाहर एग्स चले गए हैं, तो उनका fertilisation तो होने नहीं वाला। तो हम बोलते हैं कि सपोज 100 एग सेल्स किसने रिलीज़ करने हैं, फीमेल फ्रॉग ने रिलीज़ करे हैं, तो 100 में से हम बोलते हैं कि 25 तो यूं ही बह गए, बचे कितने, 75। तो 75 एग्स का क्या होना है, fertilisation हुआ है। अब इस 75 में से भी हम बोलते हैं कि पच्चीस जो है कोई एनिमल आकर के खा गया, ठीक है ना, 25 जो एग्स थे फ्रॉग के वो कोई एनिमल आकर के खा गए, तो अब बचे कितने, अब बचे हमारे पास 50। इन 50 एग सेल्स का क्या होता है, fertilisation होता है और बेसिकली हम बोलते हैं कि 50 लार्वे बन जाते हैं। अब 50 लार्वे में भी हम बोलते हैं कि 25 लार्वे को आकर के कोई एनिमल आकर के खा गया, तो बचे कितने, केवल 25। कितने बचे, केवल 25। तो अब 25 ही बेसिकली हमारे पास क्या आने वाले हैं, एडल्ट फ्रॉग्स होने वाले हैं, क्योंकि 25 लार्वे बचे हैं और यही लार्वे हम बोलते हैं कि आगे जा कर के ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे किसमें, एडल्ट फ्रॉग्स में। तो शुरुआत कहाँ से हुई थी, 100 एग्स से हुई थी, लेकिन आए कितने हमारे पास एडल्ट फ्रॉग्स, केवल 25, ठीक है। One of out of hundreds of eggs laid by female frog or female fish, only a few get fertilized and their larvae survive to become adult frogs. और ये भी जो मैंने आपको एग्जाम, जब मैंने आपको पूरा एक नंबर बताया है 175, ये सब एग्जाम्पल के लिए बताया है। असली में जब हम जाकर के देखेंगे ना तो कुछ और ही नंबर आपको कम मिलेगा, है ना। अभी तो मैंने ट्वेंटी फाइव आपको मैंने बता दिया कि 25 जो है ना आपको एडल्ट फ्रॉग मिलने वाले हैं, लेकिन हो सकता है कि 25 से भी कम मिले, हो सकता है केवल 5 ही मिले या 10 ही मिले, पॉसिबिलिटीज़ ये भी हैं। तो इसलिए लार्ज नंबर में जो है ना एग्स को रिलीज़ किया जाता है कि क्योंकि पता है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ तो हो ही जाएगी, तो कम से कम कुछ तो जो है ना बेसिकली एडल्ट फ्रॉग तक ट्रांसफॉर्म हो पाए। कि अगर जो है ना गिन के फीमेल फ्रॉग ने क्या किया होता, गिन के केवल 10 एग्स को रिलीज़ किया होता, अब पता चला कि दसों के दसों को किसी एनिमल ने आकर के खा लिया, तो एक भी फ्रॉग नहीं बन पाया, एक भी फ्रॉग रिप्रोड्यूस नहीं हो पाया। तो यहाँ पे तो क्या होगा, फ्रॉग्स का नंबर कम होता जाएगा, लेकिन नंबर कम नहीं करना है, हमें पॉपुलेशन को मेंटेन रखना है, इसीलिए इन पॉसिबिलिटीज़ को ध्यान में रखते हुए ज़्यादा नंबर ऑफ एग्स रिलीज होते हैं। We know that new cell which is formed by the fertilization is called zygote, and this zygote the, that grows and develops into a full organism. This method in which a zygote grows and develops into a full organism also varies in different animals. अब देखो zygote का formation तो हो गया है, अब ये जो प्रोसेस होती है ना, ये जो मेथड है जिसमें कि जाइगोट डेवलप ग्रो करता है, डेवलप होता है एक फुल ऑर्गेनिज्म में, ये डिफरेंट होता है अलग अलग Animals में। फॉर एग्जांपल ह्यूमन बींग्स में हम बोलते हैं कि जो जाइगोट है वो ग्रो करेगा, डेवलप करेगा into baby inside the female body. Obvious सी बात है, ह्यूमन बींग्स में हम बोलते हैं कि fertilisation अंदर हो रहा है, fertilisation से जो जाइगोट बनेगा उसकी ग्रोथ और डेवलपमेंट भी कहाँ होगी, फीमेल बॉडी के अंदर ही होगी, कहाँ होगी, यूट्रस में ही होगी। और फिर इसके बाद में जब नाइन्थ मंथ्स की पूरी प्रेगनेंसी हो जाती है, इसके बाद में हम बोलते हैं कि बेबी जो है मदर की बॉडी से बाहर आता है। तो ये जो बेबी आ रहा है, जो ह्यूमन बेबी आ रहा है मदर की बॉडी से, वो कैसा होता है, वो फुली डेवलप्ड होता है, ठीक है। And then the mother gives birth to the baby. Just like humans, the animals like cats, dogs also give birth to their young ones. तो ह्यूमन बींग्स की तरह हम बोलते हैं कि कुछ और Animals भी होते हैं, जैसे कि कैट्स हो गए, डॉग्स हो गए, इनके बॉडी में भी हम बोलते हैं कि fertilisation अंदर होगा, जाइगोट बनेगा, जाइगोट से हम बोलते हैं कि एक न्यू ऑर्गेनिज्म बन जाएगा ग्रोथ और डेवलपमेंट होकर के, और ये न्यू ऑर्गेनिज्म फिर मदर की बॉडी से बाहर निकल करके आएगा। तो ये ऑलरेडी कैसा होता है, फुली डेवलप्ड होता है। ऐसा नहीं कि एक आंख नहीं बनी है, एक हाथ नहीं बना है, जब बॉडी के बाहर आ जाएगा, मदर की बॉडी से बाहर आ जाएगा, तब इसका डेवलपमेंट होगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो बेसिकली फुली डेवलप्ड ऑर्गेनिज्म ही मदर की बॉडी से बाहर आता है। But the process is entirely different in those animals. अच्छा, ये बर्ड्स होगा, इसको बर्ड्स कर लेना, और बर्ड्स विच ले एग्स। अब सीधी सी बात है, ये तो बात हुई किसकी, अगर हम बात करें ह्यूमन बींग्स की, अगर हम बात करें डॉग्स की, अगर हम बात करें कैट्स की, तो अभी अभी हमने देखा कि इन सब में fertilisation अंदर होगा, जाइगोट अंदर बनेगा फीमेल बॉडी के, है ना। जाइगोट की जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है वो कहाँ होगी, फीमेल बॉडी के अंदर ही होगी। और जब एक प्रॉपर बेबी डेवलप हो जाएगा, फिर वो बेबी जो है ना मदर की बॉडी से बाहर निकल आता है। लेकिन जब हम बात करते हैं उन Animals की या उन बर्ड्स की जो कि क्या करते हैं, अंडे देते हैं, एग्स ले करते हैं, उनमें क्या होता है, उनमें थोड़ा सा सीन अलग हो जाता है। For example, a hen sits on its fertilized egg for a considerable time to give them warmth. एक बात बताओ, तो जब हम मुर्गी के अंडे खाते हैं, है ना, वो फर्टिलाइज्ड एग ही होते हैं। तो अगर फर्टिलाइज्ड एग है, यानी कि मेल और फीमेल गैमेट का फ्यूजन हो चुका है, जाइगोट बन चुका है, तो फिर वो जो एग है वो हम बोलते हैं कि उससे सीधे चिक निकल करके क्यों नहीं आती है? भाई जो भी हम एग खाते हैं, ठीक है ना, वो हम बोलते हैं कि मुर्गी का एक फर्टिलाइज्ड एग है, वो क्या है, बेसिकली एक जाइगोट है। तो उस जाइगोट से एक चिक बाहर निकल करके क्यों नहीं आ जाती है? वो इसलिए नहीं आ जाती है क्योंकि मुर्गियों का कंडीशन जो है ना कुछ अलग होता है कि हमारी मुर्गियाँ क्या करती हैं, फर्टिलाइज्ड एग देती हैं, और फर्टिलाइज्ड एग के ऊपर आपने देखा होगा पोल्ट्री फार्म वगैरह अगर आपने कभी विजिट किया हो या आपकी खुद की अगर पोल्ट्री फार्म हो तो, तो जो मुर्गियाँ होती हैं ना वो अपने अंडों के ऊपर बैठ जाती हैं। क्यों बैठ जाती हैं? उनको तोड़ने के लिए नहीं, तोड़ने के लिए नहीं, उनको एक वार्मथ प्रोवाइड करने के लिए, एक गर्माहट प्रोवाइड करने के लिए। इस वार्मथ में क्या होता है, फर्टिलाइज्ड एग के अंदर जो भी एल्ब्यूमिन और जो भी योक वगैरह है ना, उन्हीं सब चीज़ों से बेसिकली चिक्स वगैरह डेवलप हो जाती हैं।
तो इससे पहले कि इन अंडों से चिक्स डेवलप हो, ह्यूमन बींग्स क्या करते हैं, इन अंडों को वहाँ से उठा लेते हैं और फिर इसके बाद में उनको बेच दिया जाता है। ठीक है, तो जो हम खाते हैं वो एग्जैक्टली क्या होते हैं, फर्टिलाइज्ड एग्स ही होते हैं। आजकल आपने सुना होगा कि ऑर्गेनिक अंडे आते हैं। ऑर्गेनिक अंडे मतलब क्या, या ऑर्गेनिक भी नहीं, वेजिटेरियन अंडे मतलब क्या कि ऐसे अंडे जो कि वेजिटेरियंस खा सकते हैं, तो वो बेसिकली वो अनफर्टिलाइज्ड एग्स होते हैं, वो फर्टिलाइज्ड एग्स नहीं होते हैं, है ना। पहले जो हम खाते थे वो एग्जैक्टली फर्टिलाइज्ड एग ही होते हैं, उनमें ऑलरेडी मेल और फीमेल गैमेट्स का फ्यूजन हो चुका रहता है। लेकिन आजकल जो वेजिटेरियंस के लिए एग्स आने लगे हैं मुर्गियों के, उनमें क्या होता है कि वो फर्टिलाइज्ड एग नहीं होता है, है ना, उसमें मेल और फीमेल का गैमेट नहीं, मतलब फ्यूजन नहीं होता है, उसमें बस क्या होता है वो फीमेल गैमेट ही होता है, वो एग ही होता है, सिंपल अनफर्टिलाइज्ड एग होता है। खैर, तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि एक तरफ हमारे पास क्या है, डॉग है जो कि पूरा का पूरा हम बोलते हैं कि वेल डेवलप्ड मदर की बॉडी से बाहर आता है। हाँ, आगे जाकर के इसकी ग्रोथ होती है, डेवलपमेंट होती है, है ना। आ, लेकिन जब हम बात करते हैं कि इसकी मुर्गियों की, तो मुर्गियों में जो अंडे उनके होते हैं, बेसिकली वो अंडे फर्टिलाइज्ड एग बाहर निकल आते हैं, उनको सूटेबल कंडीशंस प्रोवाइड करनी पड़ती हैं और तब जा कर के उन अंडों से हम बोलते हैं कि ऑर्गेनिज्म क्या होता है, डेवलप होता है। ऑर्गेनिज्म कहाँ डेवलप हो रहा है, बॉडी के बाहर, मदर बॉडी के बाहर। यहाँ कहाँ हो रहा है, मदर की बॉडी के अंदर ही हो चुका रहता है। फिर इसके बाद में during this period the zygote grows and develops into a complete chick. This chick then comes out of the egg by breaking its shell, जिसको कि हम क्या कहते हैं, हैकिंग uh, बोलते हैं, है ना, हैचिंग बोलते हैं। It is clear from this discussion that all the organisms do not give birth to individuals like humans do. इस पूरे डिस्कशन से हमें ये समझ में आया कि जैसे ह्यूमन बींग्स अपने बच्चों को जन्म देते हैं, वैसे हर एक ऑर्गेनिज्म अपने बच्चों को जन्म नहीं देता है। क्यों? मुर्गी का एग्जाम्पल देखा ना कि मुर्गी ने क्या करा है, फर्टिलाइज अंडे दे दिए हैं। अब उन फर्टिलाइज अंडों के ऊपर, मतलब फर्टिलाइज अंडों के ऊपर वो बैठती है, सूटेबल कंडीशन प्रोवाइड करती है, तब जाकर के वो अंडे, जो फर्टिलाइज एग्स जो हैं वो किसमें डेवलप होते हैं, यंग वंस में, यानी कि चिक्स में। लेकिन ह्यूमन बींग्स में ऐसा नहीं होता है। क्लियर है? तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। आज हमने fertilisation की प्रोसेस समझी है, हमने दो टाइप्स देखे हैं उसके, एक्सटर्नल और इंटरनल। उम्मीद करती हूँ सभी को समझ में ये आ गया होगा। तो अब हम बात करेंगे कहाँ, अपने नेक्स्ट सेशन में, और नेक्स्ट सेशन में हम मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को समझेंगे। तब तक आप क्या करेंगे, गूगल पे जाना है और टाइप करना है magnet brains dot com, search करना है। जैसे ही सर्च करोगे आपके सामने आ जाएगी magnet brains की ऑफिशियल वेबसाइट। ठीक है, इस वेबसाइट को जब आप ओपन करोगे तो आपके सामने आएगा ये वाला पेज जिस पे लिखा रहेगा the magnet brains education platform. इस पेज को जब आप और स्क्रॉल करोगे आपके सामने ऑप्शन आएगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का, जहाँ पे क्लास ट्वेल्थ से लेकर के क्लास फर्स्ट तक के सभी कोर्सेज होंगे आपको Available. अब सपोज आपको class 8 की क्या देखनी है, Science देखनी है, तो आप क्या करोगे, class 8 पे जाकर के क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे खुल जाएगा class 8 science video tutorial by Vibhuti Khare. और यहाँ पे हम बोलते हैं कि सभी आपको आ, जितने भी अभी तक हमने चैप्टर्स पढ़ लिए हैं या अभी हम पढ़ रहे हैं, उन सभी चैप्टर्स के जितने भी लेक्चर्स हैं सब के सब हो जाएंगे Available. फॉर एग्जांपल आपको देखना है first chapter crop production and management, इसके यहाँ पे हैं कितने टोटल लेक्चर्स, 14 लेक्चर्स। अब आपने जैसे ही उसको टैप किया आपके सामने इस चैप्टर का जो फर्स्ट वीडियो है वो आ गया है। तो कुछ इस तरीके से आप सारे ही वीडियोस देख सकते हो, सारे ही लेक्चर्स देख सकते हो इस पर्टिकुलर चैप्टर के, ना सिर्फ इस चैप्टर के बल्कि सभी चैप्टर्स के। तो यहाँ पे जो आपको यूट्यूब पे जो प्रॉब्लम होती है कि मैम playlist नहीं मिल रही है या मिल भी रही है तो सीक्वेंस नहीं है उसमें सही वीडियोस का, लेक्चर्स का, तो यहाँ पे ऐसे आपको कोई दिक्कत नहीं होती है। प्रॉपरली आपको सभी टॉपिक्स जो है एक सीक्वेंस पे अरेंज्ड मिलते हैं, प्लस यहाँ पे आपको सभी टॉपिक्स के होते हैं नोट्स भी Available. तो अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.